Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। मेरे प्यारे बच्चों, education मिनिस्ट्री द्वारा सितंबर दो हज़ार पंद्रह में एक फ्रेमवर्क एस्टेब्लिश किया गया था जिसे एन I R F कहा जाता है, यानी कि नेशनल इंस्टीट्यूशनल रैंकिंग फ्रेमवर्क। ये एक ऐसा फ्रेमवर्क है जिससे इंडिया में जितने भी इंस्टीट्यूट हैं उनकी रैंकिंग निर्धारित की जाती है government द्वारा। इसके कुछ पैरामीटर्स होते हैं, उस पैरामीटर्स के अकॉर्डिंग काफी सारे इंस्टीट्यूट की ये रैंकिंग फिक्स की जाती है, यानी कि इसमें medical इंस्टीट्यूट भी आते हैं, डेंटल के भी आते हैं, आई I T के भी आते हैं और बहुत सारे इंस्टीट्यूट हैं इसमें। तो हर साल ये रैंक अनाउंस की जाती है। दो हज़ार तेईस के लिए भी ये रैंक अनाउंस कर दी गई है। इसमें हम medical और डेंटल यानी कि mbbs और bds दोनों के इंस्टीट्यूशन के बारे में बात करेंगे कि कौन से इंस्टीट्यूट की क्या रैंकिंग है दो हज़ार तेईस के लिए। इससे आपको फायदा होगा कि जो अभी counseling होने वाली है दो हज़ार तेईस के लिए, जो टॉप के स्टूडेंट हैं उनको कौन सी कॉलेज प्रिपेयर करनी चाहिए, उनकी क्या रिपोर्ट है, वो कितनी अच्छी है, इसके थ्रू वो देख सकते हैं। तो इसकी वेबसाइट जैसे ही आप गूगल में जाएंगे वैसे N I R F type करेंगे तो इसकी वेबसाइट आ जाती है। आप वेबसाइट पर इसकी सारी इंफॉर्मेशन देख सकते हैं। अब हम एक बार देखते हैं कि ये जो पैरामीटर्स हैं जिनके तहत ये एन I R F की जो रैंकिंग है वो डिसाइड की जाती है, वो पैरामीटर्स कौन कौन से हैं। तो इसमें सबसे पहले पैरामीटर्स है टीचिंग लर्निंग एंड रिसोर्सेज, दूसरा जो पैरामीटर है research and professional practice, third है ग्रेजुएशन आउटकम, और फोर्थ जो पैरामीटर है वो है आउटरीच एंड इंक्लूसिविटी, और इसके बाद में जो लास्ट पैरामीटर है वो है परसेप्शन। तो इन पैरामीटर्स के अकॉर्डिंग किसी भी इंस्टीट्यूट की रैंकिंग निर्धारित की जाती है government द्वारा। तो एक बार हम देख लेते हैं इसमें कौन कौन से इंस्टीट्यूट आते हैं। तो ओवरऑल भी देख सकते हैं हम, university, college, research institute, engineering, management, pharmacy, इसके medical, dental, law, architecture and planning, agriculture and allied sector, ये तो सारे के सारे जो इंस्टीट्यूट है इनकी रैंकिंग निर्धारित की गई है और दो हज़ार तेईस के लिए ये रैंक अनाउंस कर दी गई है। हम यहाँ पर medical के इंस्टीट्यूट और डेंटल के इंस्टीट्यूट यानी mbbs और bds के दोनों इंस्टीट्यूट की बात करेंगे और रैंकिंग के बारे में भी चर्चा करेंगे, कौन सी कॉलेज की कितनी रैंकिंग है इसमें। तो सबसे पहले हम mbbs के बारे में बात कर लेते हैं। तो mbbs का जो फर्स्ट में टॉप में है All India Institute of Medical Sciences Delhi यानी एम्स दिल्ली, इस बार भी टॉप पर है और ये हमेशा ही टॉप पर रहता है। जो रैंकिंग के जो पैरामीटर्स के अकॉर्डिंग रैंकिंग दी जाती है उसमें इस बार भी ये टॉप है और स्कोर है इसका चौरानवे पॉइंट तीन दो, सबसे ज्यादा स्कोर एम्स दिल्ली का है। यहां से आप इनकी और भी डिटेल देख सकते हैं, पैरामीटर्स की रिपोर्टिंग देख सकते हैं, इसका ग्राफ देख सकते हैं कि कौन कौन से इंस्टीट्यूट में किस प्रकार से ये डिसाइड किया है, कैसे पैरामीटर्स के अकॉर्डिंग इनकी रैंक डिसाइड की गई है, तो आप मोर डिटेल्स में ये सारी देख सकते हैं। जैसे एम्स दिल्ली का पांच साल का ये दिखाया गया है, इसमें इसमें एक्चुअल स्टूडेंट स्ट्रेंथ दिखाई गई, तो सारी चीजें इसमें दिखाई गई हैं। तो आप हर एक इंस्टीट्यूट का ये रिपोर्ट निकाल करके देख सकते हैं। यहाँ पर पैराग्राफ भी दिया गया है, सॉरी ग्राफ भी दिया गया है। यहाँ पर ग्राफ के अकॉर्डिंग भी आप इस प्रकार से चेक कर सकते हैं कौन से इंस्टीट्यूट की क्या रिपोर्ट है इसमें। तो एक बार हम देख लेते हैं इसमें। तो एम्स दिल्ली नंबर वन पर है। दूसरा है post graduate institute of medical education and research जो P G I M E R Chandigarh है, second नंबर पर है। इसके बाद में सी एम सी वेल्यूर ये थर्ड नंबर पर है। नेक्स्ट में है national institute of mental health Bangalore का है ये, और ये फोर्थ नंबर पर है। इसके बाद में ये जो नेशनल इंस्टीट्यूट है ये पीजी का इंस्टीट्यूट है इसमें। इसके बाद में हम बात करें जो चंडीगढ़ वाला है ये भी पीजी का है, और जो जिपमर है ये जिपमर फिफ्थ पोजीशन पे है इस बार। और जो जिपमर है ये I N I में आता है, यानी कि important of sorry institute of national importance. I N I में जितने भी इंस्टीट्यूट आते हैं उनका अलग से एग्जाम होता है। मैं आपको बता दूं कि इसमें सारे एम्स आते हैं I N I में। इसके बाद में जो चंडीगढ़ का कॉलेज है पी जी आई चंडीगढ़ है वो आता है उसके बाद में, और जिपमर आता है, और निमहंस बेंगलोर का आता है, और एस सी टी त्रिवेंद्रम आता है। तो ये सारे I N I C T में आते हैं। तो इसमें भी जो I N I C T के हैं सारे इंस्टीट्यूट शामिल हैं, यानी कि ये सारे के सारे I N I के अच्छे इंस्टीट्यूट हैं इसमें। इसके बाद में हम बात करते हैं अमृता, और इसके बाद में संजय गांधी, ये लखनऊ का है, पीजी का इंस्टीट्यूट है, सेवन रैंकिंग पे है। बी एच यू को आप जानते हैं एट रैंकिंग पर है इसमें, और के एम सी मणिपाल नाइन रैंकिंग पर है। इसके बाद में जो मैंने बताया एस सी टी त्रिवेंद्रम का जो I N I है वो टेन नंबर रैंकिंग पर है इसमें। अब हम आगे बात करते हैं नेक्स्ट इंस्टीट्यूट की। तो इसमें नेक्स्ट में इलेवन नंबर पर अगर हम देखते हैं तो इलेवन नंबर पर है मद्रास medical college, twelve number पर है किंग जॉर्ज medical यूनिवर्सिटी यानी के जी एम सी ट्वेल्व नंबर पर है। और इसके बाद में जोधपुर एम्स जोधपुर थर्टीन नंबर पर है, और वी एम एम सी जो दिल्ली का कॉलेज है I P U के अंडर आता है, एम सी सी द्वारा counseling करवा जाती है, फोर्टीन नंबर पर है ये। D R D Y Patil deemed university है, ये फिफ्टीन रैंक पे है पुणे की। इसके बाद में जो उड़ीसा भुवनेश्वर की डीम्ड यूनिवर्सिटी है सम हॉस्पिटल, वो है सिक्सटीन नंबर पर। एम्स भुवनेश्वर सेवनटीन नंबर पर है, और श्वेता चेन्नई की डीम्ड यूनिवर्सिटी है वो एटीन नंबर पर है। सेंट जॉन कर्नाटका की private medical college है वो नाइनटीन नंबर पर है, और एस आर एम चेन्नई की डीम्ड यूनिवर्सिटी है ट्वेंटी नंबर पर है। fees इसकी काफी ज्यादा है, twenty five lakh per year इसकी ट्यूशन fees है।
Shri Ramchandra Institute of Research Chennai, ये भी इक्कीस पर है, डीम्ड यूनिवर्सिटी है तमिलनाडु की। और ऋषिकेश बाईस नंबर पे है। इसके बाद में जो इंस्टीट्यूट ऑफ न्यू दिल्ली का है ये तेईस रैंकिंग पर है। इसके बाद में जो कोलकाता का I P M R है वो चौबीस नंबर पर है, government कॉलेज है ये। और इसमें जो दत्ता मेघे है वर्धा का डीम्ड यूनिवर्सिटी है, पच्चीस रैंकिंग पर है। कलिंगा डीम्ड यूनिवर्सिटी है भुवनेश्वर का छब्बीस रैंकिंग पे है। एम्स पटना सत्ताईस, एम यू अट्ठाईस, इसके बाद में हमदर्द उनतीस और के एम सी मैंगलोर तीस रैंकिंग पर है कर्नाटका का डीम्ड यूनिवर्सिटी। अब बात करें हम लेडी हार्डिंग, जो दिल्ली का वुमेन कॉलेज है वो इकतीस रैंकिंग पे है। और इसके बाद में जो चंडीगढ़ है, government medical college है चंडीगढ़ का, वो बत्तीस पर है। इसमें मौलाना आजाद बत्तीस पर है, सॉरी तैंतीस पर है, यहाँ बत्तीस गलती से लिखा गया है, ये तैंतीस पर है। महर्षि मार्कंडेश्वर अंबाला का जो हरियाणा का डीम्ड यूनिवर्सिटी है वो चौंतीस पर है। दयानंद medical college लुधियाना पंजाब का private medical college है वो पैंतीस रैंकिंग पे है। इसके बाद में यू सी एम एस दिल्ली का छत्तीस और जे एस एस मैसूर कर्नाटका का डीम्ड यूनिवर्सिटी है सैंतीस रैंकिंग पे है। एम्स भोपाल अड़तीस पे है, एम्स रायपुर उनतालीस पे है और पी एस जी जो कोयम्बटूर है वो चालीस नंबर पर है, तमिलनाडु का private college, top private medical college है ये। गुजरात का कैंसर हॉस्पिटल इकतालीस रैंकिंग पे है अहमदाबाद का। और सी एम सी लुधियाना बयालीस पर है। एम एस रमैया जो कर्नाटका का private medical college है तैंतालीस रैंकिंग पे है। त्रिवेंद्रम का जी एम सी है चौवालीस पर है। और इसके बाद में कोलकाता का medical college पैंतालीस रैंकिंग पे है। एस एम एस जयपुर राजस्थान का छियालीस रैंकिंग पे है। महात्मा गांधी जो पुडुचेरी का है वो सैंतालीस रैंकिंग पे है, ये डीम्ड यूनिवर्सिटी है। इसके बाद चेटेंड हॉस्पिटल की बात करें तो ये अड़तालीस रैंकिंग पे है, ये तमिलनाडु का डीम्ड यूनिवर्सिटी है। इसके बाद में बी डी शर्मा पी जी आई रोहतक की बात करें, हरियाणा का इंस्टीट्यूट उनचास पे है और B J medical college Ahmedabad पचास रैंकिंग पे है। तो ये पचास रैंकिंग दे रखी है इंस्टीट्यूट की, हर साल पचास रैंकिंग तक ही दी जाती है medical की। इसमें जो पार्टिसिपेट करते हैं इंस्टीट्यूट, इस बार एक सौ छिहत्तर इंस्टीट्यूट ने पार्टिसिपेट किया था। हम जानते हैं इंडिया में छह सौ पचास के नियर बाई ग्रेजुएट और पोस्ट ग्रेजुएट के इंस्टीट्यूट हैं। इन सारे इंस्टीट्यूट में जो पार्टिसिपेट किया है वो ओनली एक सौ छिहत्तर इंस्टीट्यूट ने ही पार्टिसिपेट किया है। तो इसमें ऊपर के जो टॉप स्टूडेंट हैं वो इसके अनुसार अपने counseling करवा सकते हैं, इसके अनुसार कॉलेज फिल कर सकते हैं। सारे कॉलेजों की यहाँ मतलब कि जो एक सौ छिहत्तर में से पचास कॉलेज रैंकिंग में आए हैं उनकी यहाँ पर लिस्ट और रिपोर्ट दी गई है, देख सकते हैं आप। तो ये तो थी medical की बात। इसमें जो एक सौ छिहत्तर पार्टिसिपेट किए हैं medical college, medical institute, तो वो कौन कौन से हैं उनकी ये लिस्ट है। ये लिस्ट आपको एन I R F की वेबसाइट पर भी मिल जाएगी, वहां से भी आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं, देख सकते हैं। ये वो सारे एक सौ छिहत्तर इंस्टीट्यूट हैं जिन्होंने medical के लिए, mbbs के लिए एन I R F में पार्टिसिपेट किया है। यानी कि सारे इंस्टीट्यूट ने पार्टिसिपेट नहीं किया जो इंडिया में है, एक सौ छिहत्तर ने किया है, उनमें से पचास की रैंकिंग यहाँ दिखाई गई है जो मैंने बताई है। तो ये तो है mbbs की बात। अब हम बात करेंगे medical की बात। medical के लिए, सॉरी डेंटल की बात करेंगे हम। डेंटल में कौन कौन से इंस्टीट्यूट हैं, तो डेंटल पर हम क्लिक कर लेते हैं एक बार। तो डेंटल के जो इंस्टीट्यूट हैं वो चालीस इंस्टीट्यूट की यहाँ रैंकिंग दी गई है। टोटल एक सौ पचपन इंस्टीट्यूट ने पार्टिसिपेट किया था, उनमें चालीस इंस्टीट्यूट की यहाँ रैंकिंग दी गई है। तो Shweta institute medical and technical sciences Chennai का है, एक नंबर पर है ये ये डीम्ड यूनिवर्सिटी है। इसके बाद मणिपाल, ये भी डीम्ड यूनिवर्सिटी है, दो नंबर पर है। D R D Y Patil deemed university है, तीन नंबर पर है। इसके बाद मौलाना आजाद दिल्ली का डेंटल कॉलेज है, फोर नंबर पर है। A B Sethi memorial dental sciences Karnataka का है, पांच नंबर पर है ये। S R M dental college Tamil Nadu का है, सिक्स नंबर पर है। श्री रामचंद्रा ये डीम्ड यूनिवर्सिटी है तमिलनाडु का, सेवन नंबर पर है। मणिपाल डीम्ड यूनिवर्सिटी है, एट नंबर पर है। इसके बाद में जो सम हॉस्पिटल मैंने बताया था भुवनेश्वर का, वो नाइन नंबर पे है। और जो जामिया है वो टेन नंबर पे है। जे एस एस डेंटल कर्नाटका का private डेंटल कॉलेज है, इलेवन नंबर पर है। अमृता ट्वेल्व नंबर पर है। इसके बाद में पी जी डी एस रोहतक का है, वो थर्टीन नंबर पर है इसमें। इसके बाद अमई रमैया है, वो फोर्टीन है। इसके बाद में government medical college Nagpur, sorry government dental college Nagpur fifteen पे है। मीनाक्षी सिक्सटीन पर है, ये डीम्ड यूनिवर्सिटी है। दत्ता मागे डीम्ड यूनिवर्सिटी सेवनटीन पर है। बी एच यू आप जानते हैं एटीन पर है। नायर हॉस्पिटल ये private डेंटल कॉलेज है मुंबई का, नाइनटीन पर है। कलिंगा डीम्ड यूनिवर्सिटी है ट्वेंटी पे है। इसके बाद में government डेंटल कॉलेज अहमदाबाद का है गुजरात का, ट्वेंटी वन पर है। एस डी एम धारवाड़ का है वो ट्वेंटी टू पर है। एम जी आर है चेन्नई का है ट्वेंटी थ्री पर है। Government dental college Bangalore twenty four पर है। Government dental college Thiruvananthapuram Kerala का ट्वेंटी फाइव पर है। इसके बाद विष्णु डेंटल ये है आंध्र प्रदेश का ट्वेंटी सिक्स रैंकिंग का है। और चेटेंड जो डेंटल कॉलेज है वो ट्वेंटी सेवन रैंकिंग पे है। यनोपोया का ट्वेंटी एट पर है। ट्वेंटी नाइन पर मुंबई का जी एम जी डी सी है। क्रिश्चियन डेंटल कॉलेज लुधियाना वाला थर्टी पर है। एम you thirty one पर। इसके बाद में जी डी सी इंदौर थर्टी टू है। आ, जो आर्मी का ए सी डी एस है सिकंदराबाद में है तेलंगाना में, जिसमें आर्मी के बच्चे ही bds कर पाते हैं, वो थर्टी थ्री रैंकिंग में। कुछ सीटें इसमें स्टेट की भी हैं। यहाँ पर पंजाब यूनिवर्सिटी चंडीगढ़ की थर्टी फोर पर है। के एल ई डिम्ड है वो पैंतीस पर है। बापूजी डेंटल जो दवनगिरी का है कर्नाटक में है, छत्तीस रैंकिंग पे है। इसके बाद में कर्मावती है गांधीनगर गुजरात का है, सैंतीस पे है। पद्मश्री D R D Y Patil का अड़तीस पर है। भारतीय विद्यापीठ उनतीस पे है और सरस्वती डेंटल कॉलेज लखनऊ का चालीस रैंकिंग है। तो ये टोटल bds के कॉलेजेस हैं। अब जो पार्टिसिपेटेड इंस्टीट्यूट हैं डेंटल के वो एक सौ पचपन हैं और वो आप यहाँ पर देख सकते हैं। पूरी जानकारी इसकी एन I R F की वेबसाइट पर आपको मिल जाएगी हर एक इंस्टीट्यूट की, तो आप वहां से देख सकते हैं। तो ये जानकारी थी एन I R F दो हज़ार तेईस के बारे में, जो government ने medical college, डेंटल कॉलेज और अन्य इंस्टीट्यूट के लिए भी रैंकिंग निर्धारित की है उसके बारे में। अगर आप counseling के बारे में पूरी जानकारी लेना चाहते हैं तो हमारी बुक डाउनलोड कर सकते हैं। All India quota, state, AYUSH, veterinary सभी के लिए बुक अवेलेबल है। इसको आप हमारे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स से या फिर हमारी website W W W dot Chopra education dot in से डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे ही डाउनलोड करेंगे हम आपसे संपर्क कर लेंगे, आप हमारी पेड सर्विस भी ले सकते हैं। इस बुक में दो हज़ार तेईस के लिए चॉइस लिस्ट दी गई है कि कैसे आपने चॉइसें फिल करनी है। इसके बाद में इसमें कट ऑफ दी गई है प्रीवियस फोर इयर्स की, जिसमें category wise, rank wise, round wise cut off है। इसी प्रकार से state quota की बुक में भी ये सारी फैसिलिटी है, उसमें ओपन स्टेट के बारे में भी समझाया गया है ओपन कोटा की बुक के बारे में। तो ये जानकारी थी एन I R F के बारे में। इस प्रकार की इंफॉर्मेशन हम लेके आते रहते हैं। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन अवश्य प्रेस करें, क्योंकि जैसे ही हम वीडियो डालेंगे आप तक नोटिफिकेशन मिल सके। नीट रिलेटेड सारी इंफॉर्मेशन हमारे चैनल पे मिलेगी। तो मिलेंगे नई अपडेट के साथ नए वीडियो में, आपसे फिर से मुलाकात होगी। तब तक मैं Harsahay chopra आपसे लेता हूं विदा। जय हिंद।